हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्लास सेवेंथ इंग्लिश के Half Yearly Sample Paper को कंटिन्यू करते हुए इसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने पार्ट वन को डिस्कस किया था, अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके पेपर का नेक्स्ट पार्ट आपका सेक्शन सी, जिसमें आपसे लिटरेचर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, read the given below extract and answer the question that follow. आपको एग्जाम में केवल तीन क्वेश्चन अटैम्प्ट करने, लेकिन हम यहाँ पे चारों क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले हम एक्सट्रैक्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। My brother says there is a ghost in the shed who hides under the rotten floorboards, and if I ever dare to set foot inside, he will jump out and chop off my head, but I will take a peek one day. Poet कहता है कि मेरा भाई कहता है कि उस शेड के अंदर एक भूत है, घोस्ट है, जो कि रोटन फ्लोर बोर्ड्स मतलब कि जो फर्श बनाने के लिए सड़ा गला सामान है उसके नीचे छुपा हुआ है। अगर मैं उस शेड के अंदर जाने की कोशिश करता हूँ, उसके अंदर कदम भी रखूँगा तो वो घोस्ट बाहर आ जाएगा और मेरा सर काट देगा। लेकिन एक दिन मैं उसके अंदर जरूर झाँक के देखूंगा कि वहाँ पर क्या है। अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। पहला क्वेश्चन है, according to the poet's brother who lives in the shed. तो इसका आंसर होगा according to the poet's brother ghost lives in the shed. Next question है, where does the ghost hide. Ghost कहाँ पे छिपा हुआ है? तो इसका आंसर होगा the ghost hides under the rotten floor boards. Next question है, what harm will the ghost cause to the poet. अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि घोस्ट पोएट को क्या नुकसान पहुंचा सकता है? तो इसका आंसर होगा the poet's head will be chopped off by the ghost if dare to enter the shed. तो अगर पोएट ने उस शेड के अंदर जाने की कोशिश की तो क्या करेगा घोस्ट, उसका सर काट देगा। अगला क्वेश्चन है, name the poem and its poet. ये जो एक्सट्रैक्ट है आपको बताना है कि इस पोएम का नाम क्या और इसके पोएट कौन है। तो इसका आंसर होगा पोएम का नाम है the shed और पोएट का नाम है फ्रैंक फ्लिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, read the following extract and answer the question that follow. The old man being a rice farmer went daily with hoe or spade into the field, working hard from morning until O Teneto Sama had gone down behind the hills. यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो बूढ़ा आदमी था वो राइस फार्मर था और वो डेली अपने टूल्स के साथ में, उसके टूल कौन से थे, हो और स्पेड। ये ऐसे टूल्स होते हैं जो कि खेतों में मिट्टी खोदने के लिए काम आते हैं। तो अपने टूल्स के साथ में जाके वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता था from morning until O Teneto Sama had gone down behind the hills. देखिए ओ टेनेटो सामा का मतलब होता है सन, क्योंकि जैपनीज में सन को ओ टेनेटो सामा कहा जाता है। तो वो सुबह से लेकर शाम तक बहुत ही ज़्यादा कड़ी मेहनत करता था। Every day, the dog followed him to work, never once harming the white heron that walked in the footstep of the old man to pick up the worms. Heron का मतलब होता है बगुला। आप देख सकते हैं फोटो में ये हेरन है जो कि खेतों में कीड़े खाने का काम करता है। तो बूढ़े आदमी के साथ में एक डॉग भी उसके साथ में हमेशा उसके साथ खेतों में जाता था। वो इतना फ्रेंडली था कि उसने कभी भी आज तक उस वाइट हेरन को नुकसान नहीं पहुंचाया था। For the old fellow was patient and kind to everything that had life and often turned up a sod on purpose to give food to the birds. वो बूढ़ा आदमी इतना ज़्यादा पेशेंट और काइंड इंसान था कि वो अक्सर क्या करता था कि खेतों में थोड़ी सी जगह को साफ करके वहाँ पे अनाज डालता था ताकि जो बर्ड्स है वो आकर उसको खा सके।
अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। पहला क्वेश्चन है who worked hard in the field. आपसे पूछा जा रहा है कि खेतों में कौन बहुत मेहनत करता था, तो इसका आंसर होगा the farmer worked hard in the field. Next question है give an example to state that the farmer was really kind. अब आपसे पूछा जा रहा है कि कोई एग्जाम्पल देके बताइए कि जो किसान था वो बहुत ही ज़्यादा काइंड था, तो इसका आंसर होगा the farmer was really kind person, he often dug up a sod on purpose to give food to the birds. तो वो क्या करता था, ज़मीन साफ करता था ताकि वो बर्ड्स को खाना खिला सके। अगला क्वेश्चन है ओ टेनेटोसामा स्टैंड फॉर। आपसे पूछा जा रहा है कि ओ टेनेटोसामा का मतलब क्या है, तो इसका आंसर क्या होगा, जापानीज में ओ टेनेटोसामा का मतलब होता है द सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द करेक्ट स्पेलिंग। आपके सामने स्पेलिंग दे रखी है, आपको उसमें से चूज करना है कि इनमें से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है। पहला क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से प्रोसेशन की सही स्पेलिंग कौन सी है। Option number A, B, C या फिर डी। तो देखिए आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि इसमें सही स्पेलिंग है प्रोसेशन की, और प्रोसेशन का मतलब होता है जुलूस। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि डिलीशियस की सही स्पेलिंग कौन सी है। Option number A, B, C या फिर डी। तो हमारा आंसर क्या होगा, option number B is the correct answer. Next question है answer the following question briefly. अब आपके सामने चार क्वेश्चन दे रखे हैं, लेकिन इसमें से आपको केवल तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन हम यहाँ पे चारों क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है what did Gopal do before going to buy a hilsa fish. आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गोपाल हिल्सा फिश को खरीदने जाने से पहले क्या करता था, तो इसका आंसर होगा Gopal half shaved his face, smeared ash on his body himself and wore rags before going out to buy hilsa fish. वो क्या करता था, अपने आधे फेस को सेव करता था, उसके बाद में अपनी पूरी बॉडी पे राख को रगड़ लेता था और फटे पुराने कपड़े पहन के वो हिल्सा फिश को खरीदने जाता था। अगला क्वेश्चन है where was the squirrel sitting and what was he doing. Squirrel कहाँ बैठी थी और वो क्या कर रही थी, तो इसका आंसर होगा the squirrel was sitting on the ground and he was eating nuts because he loves to eat nuts. अगला क्वेश्चन है why couldn't the writer visit Mister Gessler's shop very often. आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि राइटर मिस्टर गेसलर की शॉप पर बार बार क्यों नहीं जा सकते थे, तो इसका आंसर होगा the boots Mister Gessler made never fail to fit in, they were so good that they lasted very long, therefore there was no need to visit the shop frequently. तो देखिए जो मिस्टर गेसलर बूट बनाते थे वो इतने फिट आते थे कि न ज़्यादा लूज थे और न टाइट होते थे, बिल्कुल फिट आते थे और वो इतने अच्छे बूट्स बनाते थे कि वो लंबे टाइम तक चलते थे, इसीलिए उनकी दुकान पर बार बार जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। अगला क्वेश्चन है when is the grown up likely to say this don't talk with your mouth full. तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो बड़े हैं वो ये कब कहेंगे कि अपने भरे हुए मुंह से बात मत कीजिए, तो इसका आंसर होगा a grown up is likely to say this to a child when she और he is eating and his her mouth is stuffed with food. तो देखिए आपसे कहा जा रहा है कि बड़े ये तब कहते हैं जब छोटा बच्चा खाना खा रहा होता है और उसके मुंह में खाना भरा हुआ होता है, तो ये कहेंगे कि अपने भरे हुए मुंह से बात मत कीजिए। अगला क्वेश्चन है answer the following questions briefly. इसमें आपको तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, लेकिन हम यहाँ पे चारों क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है mention two things we can learn from the tiny teacher. आपको यहाँ पे दो चीज़ें बतानी है जो कि हम टाइनी टीचर से सीख सकते हैं। यहाँ पे टाइनी टीचर कौन है, आंट के बारे में बात की जा रही है, तो इसका आंसर होगा We can learn team work as ants do their work by sharing and contribution without interference in the others work. तो देखिए सबसे पहले हम क्या सीख सकते हैं उनसे? टीम वर्क सीख सकते हैं। बिना एक दूसरे काम में इंटरफेयर किए हुए वो अपने काम को शेयर करती हैं, कंट्रीब्यूट करती हैं और टीम वर्क में काम करती हैं। अगला हम उनसे क्या सीखते हैं? We can learn discipline as ants live a disciplined life and always follow the rules of their group and loyal towards it. तो हम उनसे क्या सीख सकते हैं? उनसे डिसिप्लिन सीख सकते हैं, क्योंकि वो अपनी पूरी लाइफ डिसिप्लिन रह के काम करती हैं, अपने उनके जो ग्रुप के जो रूल्स होते हैं उसको फॉलो करती हैं और एक दूसरे के लिए वो एकदम लॉयल रहती हैं। तो हम उनसे क्या सीख सकते हैं? टीम वर्क एंड डिसिप्लिन। अगला क्वेश्चन है, why did the python help the Golu? आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पाइथन ने गोलू की हेल्प क्यों की थी, तो इसका आंसर होगा Golu had helped the python to coil around the branch of tree. The python felt grateful to him and quietly followed him. The python helped Golu when the crocodile caught him by the nose. तो देखिए एक बार गोलू ने पाइथन के पेड़ के ब्रांच से लिपटने में हेल्प की थी। कॉयल अराउंड का मतलब होता है जैसे कि क्या है, पेड़ की ब्रांच है और इसमें इस तरीके से फोल्ड होने को कहते हैं कॉयल अराउंड। तो गोलू ने पाइथन की इसमें हेल्प की थी, तो पाइथन को बहुत अच्छा लगा कि उसकी हेल्प की गई है। तो python felt grateful to him and quietly followed him. तो धीरे धीरे पाइथन गोलू के पीछे स्टार्ट हो गया चलना। The python help Golu when the crocodile caught him by the nose. जब क्रोकोडाइल ने गोलू को नाक से पकड़ लिया तो इसीलिए पाइथन ने उसकी हेल्प की थी। अगला क्वेश्चन है, why did Kari push his friend into the stream? आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि करी ने अपने दोस्त को नदी में धक्का क्यों दे दिया था, तो इसका आंसर होगा Kari pushed his friend into the stream because there was another boy who was drowning in the river. Kari alone was not able to take the boy out of the water, so he pushed his friend into the stream. तो देखिए करी ने अपने दोस्त को नदी में इसलिए धक्का दे दिया था क्योंकि नदी में एक बच्चा डूब रहा था, तो करी उसको अकेले नहीं बचा सकता था, इसीलिए उसने अपने दोस्त को धक्का दिया ताकि वो उसको बचा के बाहर ला सके। अगला क्वेश्चन है, why was Abu Khan unlucky in the matter of his goats? तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अबू खान अपनी बकरियों के मामले में अनलकी क्यों था, तो इसका आंसर होगा Abu Khan was unlucky in the matter of his pet goats because at night any one of his goats would run away into the hills frequently and then get killed by a wolf. देखिए अबू खान बकरियों के मामले में इसलिए अनलकी था क्योंकि रात के टाइम में उसकी कोई भी बकरी पहाड़ी पे चली जाती थी बार बार और वहाँ पर जो भेड़िया रहता था वो उसको खा जाता था, इसीलिए अबू खान अपनी बकरियों के मामले में बहुत ही ज़्यादा अनलकी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, answer the following question in about 75 to 100 words. ये क्वेश्चन आपका 5 मार्क्स का होगा। Explain 3 ways in which the dog help his master in the story the ashes that made trees bloom और coexistence and universal brotherhood can be learn from the animals. Comment in the light of the lesson Golu grows a nose. आपको दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना है, लेकिन हम यहाँ पे दोनों क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि डॉग ने अपने मास्टर की किस तरीके से हेल्प की थी, तो इसका आंसर होगा The dog when he was alive guided his master to a heap of gold. After his death he asked his master to prepare a mortar and a mill from the woods of the pine tree. तो जब डॉग जिंदा था तो उसने अपने मास्टर की जो सोने का ढेर था वहाँ तक पहुँचने में हेल्प की थी और मरने के बाद में उसने अपने मालिक को कहा था कि उनको पाइन ट्री की वुड से, मतलब कि जो पाइन ट्री है उसकी लकड़ियों से मोटर और मिल बनानी चाहिए। सेकेंड पॉइंट है, while making the rice pastries and bean sauce during the new year using the mortar and the mill, the kind old couple again found the dough to be turned into gold coins and gold dripping out from every drop of the sauce. New year के टाइम पे जो ओल्ड कपल था वो मोटर एंड मिल को यूज़ करके rice pastries and bean sauce बना रहा था। तो उन्होंने नोटिस किया कि जो डो था वो गोल्ड कॉइन में कन्वर्ट हो गया है और सॉस की एक एक बूंद से गोल्ड टपक रहा है। अगला पॉइंट है, the dog then asked the master to collect the ashes of the mortar and mill and sprinkle over the withered trees. The withered trees sprouted into blossom immediately with the magic. तो डॉग ने अपने मास्टर से कहा कि जो मोटर एंड मिल है उसकी राख को इकट्ठा करे और जो विदर्ड ट्रीज हैं, विदर्ड का मतलब होता है सूखे और मुरझाए हुए पेड़, उनके ऊपर छिड़क दे। इससे क्या हुआ कि जब उन्होंने सूखे और मुरझाए हुए पेड़ों पर उसको छिड़का तो मैजिक से वो सारे वापस खिल उठे। अगला क्वेश्चन है, coexistence and universal brotherhood can be learn from the animal, comment in the light of the lesson Golu grows the nose. तो इस चैप्टर के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि जो को एग्जिस्टेंस है मतलब कि साथ में रहना और यूनिवर्सल ब्रदरहुड है वो हम जानवरों से सीख सकते हैं। तो किस तरीके से सीख सकते हैं, इसका आंसर होगा life on the earth is always interdependent. Coexistence and interdependence bring together various species. Python was helped by the baby elephant that in turn saved his life from deadly beast, the crocodile. He also talked about the utility of his trunk. Thus he was helped in understanding himself by none other than a python who was unknown to him earlier. Golu was grateful to him. देखिए बच्चों, हमारी लाइफ में हम कभी अकेले नहीं रह सकते, हमको कभी ना कभी किसी ना किसी की ज़रूरत पड़ती है, तो हम सब एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट हैं। तो साथ रहने से और इंटरडिपेंडेंस से क्या होता है कि जो वेरियस स्पेसीज हैं वो एक साथ रहती हैं। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं हम पाइथन और गोलू का। पाइथन की अलग स्पेसीज है, गोलू की अलग स्पेसीज है, लेकिन वो एक साथ रह रहे हैं। किस तरीके से रह रहे हैं, जैसे कि पाइथन की हेल्प की थी गोलू ने और रिटर्न में पाइथन ने वापस गोलू की हेल्प की थी, उसको क्रोकोडाइल से बचाया था। पाइथन ने उसको ये भी बताया था कि उसकी जो ट्रंक है उसके क्या बेनिफिट्स हैं। गोलू को उसके बारे में किससे पता चला, पाइथन से पता चला, जो कि उसके लिए पहले क्या था वो अननोन था, उसको बिल्कुल भी नहीं जानता था। लेकिन उनके जब आपस में इंटरडिपेंडेंट की वजह से उनके बीच में कनेक्शन हुआ, फ्रेंडशिप हुई और उसने काफ़ी एक दूसरे की हेल्प की और इस वजह से गोलू जो था वो पाइथन के लिए काफ़ी ग्रेटफुल था। इसीलिए हम को एग्जिस्टेंस और यूनिवर्सल ब्रदरहुड जानवरों से भी सीख सकते हैं। आज की वीडियो में हमने आपका क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट किया। I hope ये क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.